आज की इस कहानी का नाम है अनमोल मोहबबत यह एक न्यू हिंदी लव स्टोरी है यह इस कहानी का थर्ड भाग है पिछले भाग में आपने पढ़ा रितिका अपने कॉलेज जाती है और वहाँ पर उसकी मुलाकात उसके बच्पन की दोस्त कार्तिक से होती है कार्तिक को अचा विच और कॉफी का ओडर करने को बोल दिया कार्तिक ने वेटर को ओडर दिया और रितिका के साथ एक टेबल के पास बैठ गया कार्तिक और बताओ रितिका क्या चल रहा है और तुम अचानक से कहां गायब हो गई थी रितिका वो दरसल पापा ने इस शहर में कपड़े की दुकान खोल ली तो हम सब गाउं से यहां आ गए फिर मैंने बाकी की पड़ाई यही से की कार्तिक ओह यार एक बार बता तो देती रितिका कार्तिक को क्या बताती कि वो खुद उससे दूर रहना चाहती थी क्योंकि उसे प्यार हो गया था कार्तिक से और इसलिए उसने कार थी नहीं मिला, सब जल्दी जल्दी में हो गया। कार्टिक अच्छा कोई नहीं। तभी वेटर उनका ओडर लाकर टेबल पर रख देता है और दोनों खाने में व्यस्थ हो जाते हैं। रितिका, तुम इतनी शांत क्यों हो। क्या तुम्हें अपने दोस्त से मिलकर खुशी नहीं हुई। थोड़ा उदास होते हुए। रितिका, ऐसी बात नहीं है कार्टिक। मैं बहुत खुशू तुम से मिलकर। बस सब कुछ अचानक से हो गया तो मुझे समझ नहीं आ रहा ह क्या बोलूं। अपने मन के भावों को छुपाते हुए। कार्टिक, अच्छा कोई नहीं। आप ज्यादा ना सोचो, ऐसी गुमसुम रितिका मुझे अच्छी नहीं लगती। मुझे तो मेरी वल चुलबुली रितिका चाहिए जो मेरे हिस्से की सेंडविच भी खा जाती थी। ये सुनकर रितिका खिलखिला कर हंस देती है और उसे देखकर कार्टिक भी हंस देता है। और तभी रितिका उसकी सेंडविच शीन लेती है और कहती है मैं अब भी वही चुलबुली रितिका ही हूँ। और अब तुम्हारी सेंडविच फिर से में ही खाऊंगी। औ और दोनों खिलखिला कर हन्स पढ़ते हैं. कार्तिक अच्छा विशाल तू चल में आता हूं. तभी विशाल चला जाता है. फिर कार्तिक रितिका से चलने को कहता है. दोनों आडिटोरियम की तरफ निकल जाते हैं. आडिटोरियम में पहुंचकर रितिका और कार्तिक ने फिर सब बाहर आ गए कोई कैंटीन में तो कोई क्लास्रूम में तो कोई स्टुड schle Crunch garden में चले गए रितिका भी क्लास्रूम की तरफ जाने लगी कि तभी पीछे से कार्टिक की आवा आ जाई कार्टिक कहां जा रہी हो, रितिका रितिका ने पीछे मुल कर देखा और जवाब दिया कहीं नहीं क्लास रूम में जा रही थी पहला दिन है और मेरा कोई फ्रेंड भी नहीं यहां तो बोर हो रही थी रितिका ने थोड़ा उदास होकर कहा कार्टिक अरे किसने कहा कि कोई फ्रेंड नहीं है मैं भी तो हूँ यहां, ये सुनकर रितिका मुश्कुरा दी, कार्टिक चलो गार्डन में चलते हैं, वही बैठ कर आराम से बात करते हैं, इतने सालों बाद मिली हो तुम मुझ से, बहुत सारी बाते करनी है तुम से, रितिका ने मुश्कुरा कर हां में सर हिलाया और डोनों की तरफ चले गए कार्टिक वैसे रितिका एक बार तो बता देती कौन सा दूर था उसी में महले में तो रहता था पर तुमने बताया तक नहीं कि तुम वो शहर छोड़ कर जा रही हो हमेशा के लिए रितिका सौरी कार्टिक सब कुछ इतना जल्दी हुआ कि मौका ही नहीं मि मिल गई ना अब अचानक से मत चली जाना कहीं और दोनों खिलखिला कर हंस पड़े वैसे रितिका तुम्हें पता है कि तुम मेरी सच में बैस्ट फ्रैंड थी और हो तुम्हारे जाने के बाद मैंने बहुत मिस किया तुम्हें वहाँ उस शहर में मेरा कोई नहीं था तुम दुख हुआ और पच्टावा भी कि उसकी वज़े से कार्टिक हट हुआ। रितिका आएम सोरी कार्टिक सच में सब जल्दबाजी में हो गया। पापा ने कहा कि हमें आज ही यह शहर छोड़ कर जाना है। और दूसरे शहर में उन्होंने अपना बिजनेस टॉट कर दिया ह मुझे भी बहुत अजीब लगा कि इतनी जल्दी क्यों। पर पापा ने कहा कि वो कई महीनों से इस काम में लगे थे। और फाइनली वो बिजनेस टॉट कर लिया और नया घर भी ले लिया खुद का। तो मैं और मां बहुत खुश हुए और हम लोग यहां आ गए। उस ट सारे स्टुडेंट्स जा रहे हैं। आज कोई ग्लास नहीं है तो कार्तिक खां चलो मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ। और अंकल आंटी से भी मिल लूँगा। इतने सालों से मैंने आंटी के हाथों का खाना भी नहीं खाया है। रितिका खां क्यों नहीं। चलो फिर मा पापा तुमसे मिलकर बहुत खुश होंगे। दोनों फिर घर के लिए निकल जाते हैं। इस कहानी का यह अध्याय यही समाप्त होता है। अगर आप कहानी को आगे भी पढ़ना चाहते हैं तो इस कहानी का अगला भाग जरूर पढ़े।